भेदभाव अपने मन से साफ कर सकें, दोस्तों से भूल हो तो माफ कर सकें, झूठ से बचे रहें, सच का दम भरे, दूसरों की जैसे पहले खुद को जय करें, हमको मन की शक्ति देना मन विजय करें, दूसरों की जैसे पहले खुद को जय करें। हे नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rishabh Gautam, the law of attraction coach and motivational speaker. मैं स्वागत करता हूं आप सबका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपसे goal card manifestation technique के बारे में बात करने वाला हूं। यही टेक्निक का जिक्र मैंने मेरे हाई वाइब्रेशनल रूटीन में किया था। तो बहुत सारे लोगों के ये प्रश्न थे कि सर गोल कार्ड मैनिफेस्टेशन के बारे में आप बताइए। तो आज का वीडियो गोल कार्ड मैनिफेस्टेशन के बारे में होने वाला है। तो ज्यादा चिट चैट नहीं करते हैं, without wasting any further time let's just start the video. दोस्तों, गोल कार्ड कुछ भी नहीं है, बस एक पेज है, एक पेपर है, एक पन्ना है, या फिर आप समझ लीजिए कि जैसे आप आपकी जर्नल लिखते हैं जिसमें आप आपकी पूरी जर्नी बता, बताते हैं। गोल कार्ड डायरेक्टली आपका रिजल्ट है, यानी कि आपने एक पेपर में, वो एक आपके डायरी का पेपर हो सकता है या एक चार्ट पेपर आता है जो हमने स्कूल में यूज किया, आप उसे खरीद लीजिए, छोटा सा एक पेपर बना लीजिए। वो, वो पेपर है जिसमें आप आपका रिजल्ट लिख रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, स्क्रिप्टिंग में आप पूरी जर्नी बताते हैं। जर्नलिंग जब आप करते हैं तो आप पूरी पूरी जर्नी का जिक्र करते हैं कि पूरी जर्नी कैसी है, जबकि इसमें आप डायरेक्टली रिजल्ट के बारे में बात करते हैं। तो मैं आपको एक एग्जाम्पल के साथ समझाता हूं। आप एक छोटा सा पेपर ले सकते हैं, अगर आपके पास पेपर नहीं है चार्ट ले सकते हैं, चार्ट नहीं है कोई बात नहीं, मोबाइल फोन में नोट्स में आप इसे लिख सकते हैं, लेकिन मैं कहूंगा लिखने से ज्यादा ये लिखना बेहतर होगा। तो थोड़ा सा आलस हटाइए, एक पेपर ले लीजिए। पेपर के अंदर सबसे पहले पांच मिनट सोचिए कि आप किस चीज को मैनिफेस्ट करना चाहते हैं।
आ, हो सकता है बहुत सारे गोल्स मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, क्योंकि गोल कार्ड क्या करता है, ये एक प्रकार से ऑर्डरिंग प्रोसेस है। आप यूनिवर्स को ऑर्डर कर रहे हो, आपका ऑर्डर लिख रहे हो और उसमें आप बहुत सारे गोल्स लिख रहे हो। इसमें कोई सीमा नहीं है, लिमिट नहीं है कि सिर्फ एक गोल के ऊपर आप लिखेंगे, क्योंकि ये जीवन है, हमें बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो आप आपके पूरे साल का जो सारे गोल्स हैं वो गोल्स उसमें लिख सकते हो। होगा क्या कि जब आप ये हैबिट बनाएंगे उस गोल कार्ड को पढ़ने की, तो जो ऑर्डरिंग प्रोसेस है वो और ज़्यादा ईजी हो जाएगा। आप यूनिवर्स को ऑर्डर दे रहे हैं, ये आपका ऑर्डर कार्ड है कि ये मुझे चाहिए भाई साहब, तो वो प्रोसेस बहुत आसान कर देगा मैनिफेस्टेशन की। और जो भी चीज़ आप मैनिफेस्ट करना चाहते हो उसे मैनिफेस्ट आप कर पाओगे। इवन जितनी चीज़ें आपने लिखी हैं वो सारी चीज़ आप मैनिफेस्ट कर पाओगे, क्योंकि आपने कॉन्शियसली जब वो लिखा है तो कॉन्शियसली आप महसूस कर रहे हो, कॉन्शियसली उस चीज़ को देख रहे हो कि हाँ ये चीज़ मेरे पास है, और आप उसे इमेजिन कर रहे हो, देख पा रहे हो। तो अब हम शुरू करते हैं गोल कार्ड बनाना कैसे है। आप किसी भी पेपर को ले सकते हो, आप डायरेक्टली मत लिखो कि मेरे पास गाड़ी है, मेरे पास पैसा है, मेरे पास बंगला है। आप इनडायरेक्टली लिखो, जैसे कि मैं बहुत खुश हूं कि मेरे पास 10 लाख रुपए हैं, या मैं बहुत खुश हूं कि मैं प्रति माह 10 लाख रुपए कमाता हूं, मैं बहुत खुश हूं कि मेरे पास मेरी ड्रीम कार है, मैं बहुत खुश हूं कि मेरे पास मेरा पार्टनर है। यानी कि आप पहले बता रहे हो कि आप खुश हो, या फिर आप लिख सकते हो कि थैंक यू यूनिवर्स मुझे काबिल बनाने के लिए कि मैं 10 लाख रुपए महीने कमा रहा हूं, थैंक यू यूनिवर्स मुझे मेरी ड्रीम कार देने के लिए। आप इसमें 10 विशेष जितना लिख सकते हो, 10 लिखो, 11 लिखो, 12 लिखो, जितनी आप लिख सकते हो उतनी लिखो, क्योंकि आप हर एक छोटी से छोटी विश भी इसके अंदर लिख सकते हो। अब होगा क्या कि ये एक प्रकार से हैक है मैनिफेस्टेशन का। आपने अगर छोटी चीज कोई लिख दी मैनिफेस्टेशन की, बहुत छोटी चीज, और वो जब पूरी हो जाएगी तो आप गोल कार्ड पे उसे टिक कर सकते हो, यानी कि हाँ ये हो गई कंप्लीट मेरी। तो वो पूरा गोल कार्ड आप आपके पास रखोगे और धीरे धीरे वो सारी जो चीजें आप लिख रहे हो वो सारी चीजें भरती चली जाएंगी, यानी कि मैनिफेस्ट होती चली जाएंगी। तो आपको ये समझ आ गया कि गोल कार्ड हमें लिखना कैसे है। अब हमें इस एक्सरसाइज को परफॉर्म कब करना है, दो समय आप कर सकते हो। या तो रात को सोने से पहले आप आपके गोल कार्ड को पढ़ोगे 5 मिनट 10 मिनट के लिए जोर जोर से, चाहे आजू बाजू कोई अगर है, आपको शर्म आ रही है कोई बात नहीं, मन में पढ़ लीजिए, लेकिन पढ़ते हुए मुस्कुराहट जरूरी है। आपको पढ़ते हुए मुस्कुराना है, पढ़ना है कि थैंक यू यूनिवर्स, मेरे पास मेरी ड्रीम कार है, या मैं बहुत खुश हूं कि मैं प्रति माह 10 लाख रुपए कमाता हूं, मैं बहुत खुश हूं कि मेरे पास वो इंसान है जिससे मैं प्यार करता हूं। आप आपके शब्द चूज कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, आपके शब्द, और वो शब्द कंटिन्यूअस प्रेजेंट टेंस में होंगे। अब आप समझ रहे हैं जैसे कैसे कि मैं प्रति माह 10 लाख रुपए कमा रहा हूं, रहा हूं, रहा, कमाऊंगा या है नहीं, कमा रहा हूं, मेरे पास आ रहा है, मैं बढ़ रहा हूं, मैं ग्रो कर रहा हूं। तो आप कंटिन्यू प्रेजेंट टेंस में ये सारे आपकी जो विशेष हैं उन्हें लिख सकते हैं। कोई लिमिट नहीं है कि आपको कितनी लिखनी है, बिकॉज ये एक ऑर्डरिंग प्रोसेस है जिससे आपका जो, आपकी जो पॉजिटिविटी, आपकी जो वाइब्रेशंस है, लिखते समय तो बूस्टअप होंगी, लेकिन जब आप इसे पढ़ेंगे और ये आदत आप कंटिन्यू करेंगे तो बहुत ज़्यादा इंपैक्ट क्रिएट करेगा ये आपकी लाइफ में, इवन जिन चीज़ों को आप मैनिफेस्ट करना चाहते हैं उन चीज़ों में। तो ये चीज़ क्लियर हो गई। गोल कार्ड क्या है, कोई चार्ट पेपर ले लो, कोई पेपर ले लो, उसमें आपकी विश लिख दो। लिखने के बाद इसे या तो रात को सोने से पहले पढ़ो या फिर सुबह उठ के पढ़ो। कम से कम पाँच मिनट दस मिनट तो इसे आप पढ़िए ही पढ़िए, जब तक आप मुस्कुरा नहीं देते। ये पढ़ेंगे दोस्तों, ये मेरी गारंटी है कि रिजल्ट्स आपको पहले हफ्ते से दिखना शुरू हो जाएंगे। पहले हफ्ते जब आप कंप्लीट कर लेंगे आपको रिजल्ट दिखना शुरू हो जाएंगे, पॉजिटिव चेंजेस दिखना शुरू हो जाएंगे, महसूस होना शुरू हो जाएंगे कि जी हाँ, प्रकृति में कुछ चेंज हो रहा है। तो दोस्तों वीडियो में बस छोटी सी इंफॉर्मेशन है, क्योंकि goal card manifestation technique कोई बहुत ज़्यादा बड़ी या रॉकेट साइंस नहीं है, लेकिन ये आपके सबकॉन्शियस माइंड की रीप्रोग्रामिंग के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप इस टेक्निक को ज़रूर अप्लाई करेंगे, चाहे जो भी चीज़ आप मैनिफेस्ट करना चाहते हो। तो वीडियो अगर पसंद आई है तो अभी लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। अगर पसंद नहीं आई है कोई बात नहीं, डिसलाइक करके कमेंट में बताइए क्या पसंद नहीं आया है। नेक्स्ट वीडियो में मैं उसे ज़रूर से इंप्रूव करूंगा। जो दर्शकगण श्रोतागण मुझे पहली बार देख रहे हैं, हमारी चैनल पे पहली बार आए हैं, अभी हमें सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं लाता रहता हूं ताकि आपकी जिंदगी बेहतर नहीं खूबसूरत बन जाए। यही तो हमारा मूल मंत्र है। दोस्तों मैं हूं आपका गुरु, आपका मेंटोर rishabh gautam. हाथ जोड़ के दिल की गहराइयों से आपका धन्यवाद करता हूं और आप लोगों से इजाजत लेता हूं। आपको मिलूंगा मैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत एंड जय श्री कृष्ण।